जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी अपने जीवन में बेहद अच्छा कर रहे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। माता रानी की डिवाइन हीलिंग ले लीजिए। मेरे चैनल पे नए हैं, इसको अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर दीजिए। मेरे वीडियोस अगर आपको पसंद आते हों तो मेरे वीडियोस को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर किया करिए। पर्सनल रीडिंग का नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जब चाहें तब आप मुझसे पेड रीडिंग्स बुक करा सकते हैं। तो चलिए आज का डिवाइन गाइडेंस देख लेते हैं कि आपको क्या आ रहा है माता रानी की तरफ से, आपको क्या गाइडेंस आ रहा है। जय माता दी, ओम नमः शिवाय, प्लीज़ गाइड मी प्लीज़। जय माता दी, जय माता दी, जय माता दी। देखिए, ये जो आपको रीडिंग आज की बता रही है, ये ऐसी बता रही है कि कोई इंसान आपके जीवन में ऐसा है जो कि बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट है, उसके के अंदर एक कॉन्फिडेंस भरा हुआ है, ओवर कॉन्फिडेंस ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा डोमिनेटिंग नेचर का इंसान है, जो कि ये सोचता है कि सारी दुनिया उसकी जेब में है, सारी दुनिया को जैसे उसने खरीद लिया है, उसकी ऐसी सोच हो रहती है। और वो शख्स बहुत अपने आप को दिखाने वाला, अपने आप को पढ़ा लिखा या इंटेलिजेंट, और इसको मैं ये कह नाम दूंगी कि ओवर इंटेलिजेंट। कोई भी चीज़ हद से ज़्यादा हो जाती है तो वो फिर अति किसी भी चीज़ की अच्छी नहीं होती। तो अति आत्मविश्वास भी आपके लिए नुकसानदेह हो सकता है। तो इसी तरह का एक इंसान आपके जीवन में है जो कि बहुत अपने आप को पर घमंड करता है, जिसको कि ऐसा लगता है कि वो बहुत ही स्मार्ट, बहुत ही अच्छा, बहुत ही केयरिंग, बहुत ही इसका अपने खुद के बारे में ऐसी ऐसे विचार हैं कि इससे ज़्यादा स्मार्ट, इससे ज़्यादा सुंदर, इससे ज़्यादा इंटेलिजेंट, खासकर इससे ज़्यादा पढ़ा लिखा, इससे ज़्यादा मतलब दुनिया को इसकी राय की ज़रूरत है। इसको ऐसा लगता है कि दुनिया सारी इसकी राय से चले तो अच्छी चलेगी, हालांकि इसका खुद जीवन बहुत ही ख़राब है। मेल फीमेल ये कोई भी हो सकता है, लेकिन मैं इसको फीमेल लेके 90% चल रही हूँ कि आपके जीवन में ऐसी एक फीमेल है जो अपने आप को बहुत घमंडी है, लेकिन अपने आप को बहुत अच्छा दिखाने की कोशिश करती रहती है।
खासकर आपके रिलेशनशिप से तो वो इतना ज़्यादा जलती है। जब भी आप अपने पार्टनर के करीब होते हो या अपने पार्टनर के साथ रहते हो या अपने पार्टनर के साथ अपने वेकेशन मनाई, फ़ोटो डाली, किसी भी तरीके की चीज़ अगर आपने अपने पार्टनर के साथ रखी हुई है, जिससे भी यहाँ पार्टनर से मतलब सिर्फ लव रिलेशनशिप नहीं है, पार्टनर से मतलब आपका किसी से भी अच्छा बॉन्डिंग हो सकता है। वो कोई भी इंसान हो सकता है, आपकी फ्रेंड हो सकती है, आपकी मदर हो सकती हैं, आपकी सिस्टर हो सकती है, आपकी कोई भी एक थर्ड पर्सन जिससे आपका एक अच्छा रिलेशनशिप है, उस रिलेशनशिप से मैं इसको पार्टनरशिप लेके चलती हूँ, आपके लव रिलेशनशिप को लेती हूँ, लेके चलती हूँ। जनरल कलेक्टिव रीडिंग है, आप अपने आप से ले सकते हैं, अपने हिसाब से ले लीजिएगा। ये जो एनर्जी है ये आपके रिलेशनशिप बॉन्डिंग से खासकर बहुत जलती है। ये आपकी जगह जो आप लोगों की एक बॉन्डिंग है, जो आपके आपस में एक समझदारी है, जो आपस में एक केयरिंग नेचर है आप दोनों का, ये दो फ्रेंड्स के बीच में भी हो सकता है, उसमें ये उस जगह पे, आपकी जगह पे ये अपने आप को रख के देखना चाहती है। ये हमेशा ये सोचती है आप में ऐसा क्या है जो इसमें नहीं है, क्यों आपके पास वो सब कुछ है जो इतना अच्छा बॉन्डिंग है किसी का, किसी का आपके प्रति इतना लगाव कैसे है। उस लगाव में ये हमेशा हमेशा एक थर्ड पार्टी बनने की कोशिश करती है। आपको देख देख के, ये देखिए आपकी जगह ये अपने आप को इमेजिन करती है और इस तरह से आपके पार्टनर के साथ खुद वो बॉन्डिंग बनाना चाहती है। और इसके लिए इसने बेहद षड्यंत्र करके रखे हुए हैं आपको नीचा दिखाने के लिए, खासकर आपकी जगह पाने के लिए। जिस जगह पे भी आप हैं उस जगह पे ये अपने आप को देखती है और आपको उस जगह से धक्का दे के उस जगह पे खुद पहुंच बैठ जाना चाहती है, या वो बॉन्डिंग आपके पार्टनर की आपके साथ बिल्डअप होने नहीं देना चाहती। इसको इस पार्टनरशिप से, इस बॉन्डिंग से, इस रिलेशनशिप से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, खासकर जेलसी है इस रिलेशनशिप से। हो सकता है कि ये आपके पार्टनर के प्रति ऑब्सेस्ड हो, हो सकता है ये आपके पार्टनर के से पहले से, आपसे आपकी ज़िंदगी में आने से पहले से उसकी ज़िंदगी में रही हो। ऐसा भी हो सकता है आपके पार्टनर की मदर हो, आपके पार्टनर की सिस्टर ऑब्सेस्ड है आपसे, आपके पार्टनर से, आपके पार्टनर की सिस्टर इन लॉ हो।
आपकी ज़िंदगी में इंटरफेरेंस करना चाहती है, आपकी तरह जीवन जीना चाहती है। लेकिन ये मूर्ख औरत ये नहीं जानती कि आप किस तरह से अग्नि में तपे हो। आपकी तरह ज़िंदगी जीना आसान नहीं है। आपने चीज़ों को किस तरह से बैलेंस करके रखा हुआ है। ये जो बॉन्डिंग आपकी आपके पार्टनर से बनी है, ये उनकी वजह से कम और आपकी वजह से, आपके एफर्ट्स की वजह से ज़्यादा बनी है। आपकी अच्छाई की वजह से बनी है, आपके शुद्ध ऑरा की वजह से बनी है। आपकी जगह लेना इतना आसान नहीं है, उसके लिए बहुत कुछ करना पड़ेगा। इस औरत को कई जन्म लेने पड़ेंगे आपकी जगह लेने के लिए, क्योंकि आपके जैसा बनना इसकी, ये आपके पाँव की धूल भी नहीं है। मैं इसलिए ऐसा कह रही हूँ क्योंकि आप एक पवित्र आत्मा हो, आपके अंदर एक शुद्ध प्योर सोल है जो कि चीज़ों को बैलेंस करके चलती है। चीज़ों जो आपके संपर्क में आता है वो अपने आप आपके जैसा बनने, बन जाता है और जो नहीं बनता उससे आपकी प्रॉब्लम हो जाती है। अगर आपके पार्टनर से इसकी प्रॉब-, आपकी प्रॉब्लम हुई तो समझ लीजिएगा कि कहीं ना कहीं उसमें गॉड की तरफ से आपको कोई ना कोई इशारा ज़रूर मिल रहा है। और ये महिला जो है, ये महिला आपकी जगह पाने के लिए बहुत षड्यंत्र रच रही है, बहुत तरीके हथकंडे अपना रही है। देखिए, आपके लव रिलेशनशिप में, आपकी बॉन्डिंग के बीच में थर्ड पार्टी बन के ये औरत बैठी हुई है, एक नागिन बन के, एक डाकिनी बन के, और इसके लिए ये डेफिनेटली स्पेल्स कर रही है। आपको कोई ना, आपके पार्टनर को खासकर कोई ना कोई चीज़, ये देखिए पीछे कोई स्पेल कर रहा है, ये कुछ मिला के खिला रही है, ये देखिए। और ये षड्यंत्र दिमाग से खेल रही है, खिला भी रही है। यहाँ मैं ये बताऊंगी कि किसी को भी खिलाने से उसकी बातों का असर बहुत जल्दी पड़ता है। जो वो बोलता है वो सामने वाले को वो एनर्जी कैप्चर हो जाती है, इसलिए कुछ मिलाकर इंसान खिलाता है। खिला देने से सिर्फ नहीं होता है कि खिला दिया तो सब कुछ हो गया, नहीं, खिला देने से ये होता है कि उसने खिलाया और जो मंशा से, जिस एनर्जी से खिलाया, लोग ये बोलते हैं ना कि जैसा खाया अन्न वैसा आपका जीवन बनता है। इसलिए अन्न लोगों के यहाँ बहुत सोच समझ के खाना चाहिए, लोगों के तिरस्कारित भोजन भी नहीं करना चाहिए इंसान को। अन्न का हमारे जीवन में साइंटिफिक बहुत असर पड़ता है। इस तरह की गंदी चीज़ें आपके पार्टनर को खिलाई गई है, बेकायदा षड्यंत्र बना के खिलाई गई है और भयानक षड्यंत्र आपके खिलाफ खेला जा रहा है। आपके पार्टनर को आपके खिलाफ इतना ज़्यादा भरा जा रहा है, इतना ज़्यादा भरा जा रहा है कि आपके पार्टनर आप में से कई लोगों के पास तक आने की कोशिश नहीं करते, आपसे एकदम दूरी बना ली है उन्होंने, करंट एनर्जी है आपसे दूर, इसके पास गए हैं कि नहीं गए हैं अब ये हम आगे देखेंगे, लेकिन आपसे एक दूरी बनी हुई है। जो कभी एक अच्छी बॉन्डिंग आ जाती थी आपकी, वो एफर्ट अब आपके अंदर भी कम हो गया है इस रिलेशनशिप को लेकर। कितना आप एफर्ट करो, कितना आप रोए हैं, कितना आप चीखे हैं, कितना आपने दिया है इस, और ये पार्टनर आपको धोखा दे रहा है, आपको चीट कर रहा है, आपको ऐसा लग रहा है, आपको पूरे इंट्यूशंस मिल रहे हैं कहीं ना कहीं। जब आपके पार्टनर आपके करीब आना नहीं चाहते, आपसे डिस्कस नहीं कर रहे हैं चीज़ों को, आपसे अपनी चीज़ें बता नहीं रहे, बल्कि आपसे चीज़ें छुपा रहे हैं, और जहाँ छुपाना होता है वहाँ दोस्ती या रिलेशनशिप में घाव घात किसी ने ज़रूर किया है और एक भयानक षड्यंत्र के तहत आपको अलग किया गया है। आप पीछे हो गए, आपके पार्टनर आपको छोड़ के जाने की तैयारी में हैं, आपके रिलेशनशिप में एक दरार सी आ गई है, साथ रहते हुए भी आप में से कई लोग साथ में नहीं हो। ये एक षड्यंत्र के तहत इनको खिला के इनको बहुत ज़्यादा भरा गया है आपके आचरण को लेके, आपके कैरेक्टर को लेके, आपके इस नेचर को लेके कि आप किसी को नहीं मानते, आप अपने आप को बहुत ज़्यादा बनते हो, आप अपने आप को बहुत ज़्यादा दिखाते हो, आपको अपनी पढ़ाई पे घमंड है, आपको अपनी खूबसूरती पे घमंड है, आप अपने आगे किसी को कुछ समझते नहीं हो, आप अपने बच्चों को किसी के पास आने जाने नहीं देते, ब्ला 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 करके बहुत ज़्यादा बातें आपके नेगेटिव बातें आपके पार्टनर के मन में आपके लिए लगातार भरी गई हैं और मुंह से उनको खिलाया भी जा रहा है, जिससे कि ये बातें उनको सच लगने लगी। और ये जो दूरी आप दोनों के बीच में कराई गई है, ये जानबूझ के एक षड्यंत्र के तहत कराई गई है। और क्या गाइडेंस आ रहा है? ये षड्यंत्र का खुलासा हो रहा है, लेकिन इस महिला ने जो भी आपके पार्टनर को अट्रैक्ट करने की कोशिश की है, मनी प्रॉब्लम, मनी प्रॉब्लम दिखाई है, रोई है, धोई है, खिलाया है, पिलाया है, बहुत कुछ किया है, लेकिन यहाँ पर एक मनी प्रॉब्लम भी बहुत ज़्यादा दिखाई है, बहुत ज़्यादा पैसों की दिक्कत दिखाई है। लेकिन ये देखिए, ये लेडी जो एक अंधकार में जा रही है, पीछे से इसको ये गॉड गॉड के तमाचे इसको पड़ रहे हैं और इतनी बुरी तरह इसका, इसके गाल पर गॉड के तमाचे पड़ेंगे, इतनी जोर से इसके कर्मों के तमाचे इसको पड़ने वाले हैं कि ये औरत इस तरह से अंधकार में भागती हुई आपको नजर आएगी। ये सब कुछ छोड़ के बहुत जल्दी इसके कर्मा इसको इस तरह से एक अंधेरे कुएं में डालने वाले हैं कि ये बदनाम हो जाएगी, किसी को मुंह दिखाने लायक नहीं रहेगी। इतनी बुरी तरह गिरेगी सबकी नज़रों में कि उठने की कोशिश करेगी तो उठ नहीं पाएगी। ऐसा बहुत जल्दी आपकी लाइफ में होने वाला है। जो ये महिला आपके पार्टनर और आपके बीच में झगड़ा लड़ाई लगवा रही है, आपकी डिफेमिंग कर रही है, इसकी असलियत, इसका चेहरा सबके सामने आने वाला है। अपने कर्मा ये बहुत जल्दी भोगने वाली है। आपके पार्टनर आपको वापस मिलेंगे। अभी भले ही वो दो नाव पे सवार होने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन जब इससे झटका खाएंगे, इसकी असलियत वो भी जान लेंगे, तो वो सिर्फ आपके पास आएंगे, आप ही को देखेंगे, ये नीचे हो जाएगी और आप ऊपर हो जाएंगे। बहुत जल्दी ये दिन आपके जीवन में within three to six months आ जाएगा। जय माता दी, हर हर महादेव।